हाई गाइज वेलकम बैक टू माय चानल तो आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही सिंपल और कॉमन एप्लिकेशन में इस एप्लिकेशन का नाम है कैनवा आई नो आप मैंसे काफी सारे लोग कैनवा यूज करते हैं तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनने नहीं परता कि ये क्या है और किसके लिए यूज करते हैं और कैसे यूज करना है तो ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है मैरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे लोड़ी कैनवा एप कैनवा में आपका स्वागत है तो सबसे उपर आपको डिफ्रेंट टेंपलेट्स दिक रही होंगी तो जो भी सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म आप यूज करते हो उसके रिलेटेड आपको ये टेंपलेट्स उसकी साइज एकाड़न टू देर साइज यहाँ पर आपको डिजाइन्स मिलेंगी अगर आपको फेस्बुक के लिए पोस्ट डिजाइन करना है तो वह भी आपको यहां से आप कर सकते हो देन इंस्टाग्राम ट्वीटर सब सोचल मेडिया टेंपलेट्स अपको इस आप में मिल जाएंगी तैनि यहाँ पे कुछ रेडीमेट टेंपलेट्स भी हैं आप उनको भी यूज warmth कर सकते हो आपको अपको बस उस टेंपलेट्स पर जाना है उसके जो टेक्स्त है उसे रिप्लेस करना है और इमेज को रिप्लेस करने है आपको वॉस्ट रेडि हो जाएगी यहां पर मैं आपको कुछ रेडि में टेंपलेट्स दिखा देती हूं अपर पोस्टर्स के लिए टेंपलेट्स से यूट्जूब चैनल आर्ट और य तोरीज भी बना सकते हो देन यहाँ पे फोटो कोलाज है आप इसमें इमेज़स डाल के बना सकते हो देन प्रेसेंटेशन्स एक बार मैं आपको दिखा देते हूँ आप भी जाके वहाँ पर देख सकते हो देन फेस्बुक कोवर्स, फेस्बुक पोस्ट, यूटुब के लिए इंट्रोज आउप्रोज होते हैं ना वो भी हम यहाँ पर क्रेट कर सकते है कैनवा के फ्री वर्जिन में आप मैक्जिमम 5,000 x 5,000 पिक्सल्स की इमेजर टेंपलेट्स बना सकते हो अगर आपको इससे ज़्यादा साइज चाहिए तो यूट आप्ट पॉर प्रीमियम वर्जिन यहाँ पर जो अवेलेबल टेंपलेट्स है उसे में से हम एक उठा के उसे हमारी पोस्ट बनाते हैं हम तो यहाँ पर वो टेंपलेट आ चुकी है अगर आपको टेक्स्ट रिप्लेस करना है तो आपको टेक्स सेलेट करना होगा तो सबसे पहले हम image को replace कर देते हैं तो आपको image पे tap करना है और यहाँ पे upload media से आपको gallery में से एक picture उठाना है और यहाँ पे upload कर देना है इमेज डाउनलोड होने के बाद देख सकते हो कि आपकी image replace हो चुके है अगर आप चाहो तो उसे crop भी कर सकते हो then it's fine अगर अगर आपको text change करना है तो आपको select करना है और उसे जहाँ पर भी चाहे आप वहाँ पर उसे लगा सकते हो उसका font change करना है size change करनी है तो आप यहाँ पे नीचे आपको options दिये है उनसे आप कर सकते हो अगर आपको photo पे overlap करना है तो आप उसे just scroll करना है आपको then मैं इसका color change कर देती हूँ इस साड़ी के साथ match हो रहा है red red अगर आपको कोई part नहीं चाहिए तो आप उसे delete भी कर सकते हो यह मैं सब use करके आपको दिखाते हो कि इसका output क्या आता है देन बर्डे के यहाँ पे रहने देती हूँ आप यहाँ पे प्ले करके भी देख सकते हो कि यह कैसा देख रहा है overall तो इसका preview भी यहाँ पे आप देख सकते हो देन अगर आपको आपको लग रहा है तो आपको उपर जो first option है उस पर डाउनलोड कर देना है यह आपको suggest भी करेगा कि कौन से format में आपको यह वीडियो चाहिए अब बिल्कुल scratch से कुछ बनाते है तो मैं phone wallpaper बनाते हूँ तो उसमें blank अपको लेना है और यहां पर आपको जो elements से वह भी मिल जाएंगे जैसे कि template चाहिए तो वह भी मिल जाएगी अगर आपको कुछ element stickers चाहिए तो वह भी आपको यहां पर मिल जाएंगे अगर आपको grid चाहिए shape चाहिए different तो वह भी आपको यहां पर मिल जाएंगे तो मैं एक बार दिखा देते हो आपको shapes, frames चाहिए तो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे कुछ animated elements चाहिए तो वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे category wise यहाँ पर available है अगर आप चाहो तो आप use कर सकते हो तो सबसे पहले हम background चूज कर लेते हैं यहाँ पर colorful भी है यहाँ और different patterns भी है available images तो मैं इमेज ले लेती हूँ तो यह birds वाल लेते हैं आप इसे crop भी कर सकते हो crop यह birds चाहिए मुझे और इसके उपर हम text लगा देते हैं तो आपको बस select करना है और उस text को edit कर देना है यहाँ पर आपको different patterns मिल जाएंगे और free version में इतने सारे मिल रहे है यह दो दो आ गए let me edit first some birds are not mean to be caged तो यह में don't worry यह दूसरा वाला में delete कर दूंगे जो पार्ट नहीं चाहिए वो आप आप डहाँ पर डिलेट कर सकते हो के अब इसकी font अब इसका font change कर सकते हो color और इसकी size अब एक बार adjust कर देना तो यह ठीक रहेगा कर सकते ही खए यह वह हो आप इसकी आप कर सकते है जो आप ख्लाव आप कर सकते हैं आप इसके एफेक्स भी दे सकते हो, टेक्स एफेक्स तो यहां पर में एक चूज कर लेती हूँ, यह लिच्वाला तो आप इसके एडिटिंग, लेट में सेव इट फर्स्ट अगर वीडियो अपका अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, आपने दूस्तों के साथ शेयर कर देना, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना